नमस्कार दोस्तों, मैं ashwanipandey, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। नो हाल ही में क्या हुआ है कि रॉयटर्स ने यह छापा है कि india जो है वो sco और BRICS से बाहर होना चाहता है, अनकंफर्टेबल फील कर रहा है। ऐसा रॉयटर्स क्यों छाप रहा है? देखो, एक तो रॉयटर्स वेस्टर्न कंट्रीज की मीडिया है, कनाडा बेस्ड मीडिया है एक। दूसरी बात क्या है कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने डिसाइड किया है कि वो वर्चुअली अटेंड करेंगे जो BRICS की मीटिंग होने वाली है। वैसे ये मीटिंग SouthAfrica में होने वाली थी, जिसमें व्लादिमीर पुतिन नहीं जाएंगे क्योंकि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट ने उनके अगेंस्ट वारंट जारी कर रखा है और SouthAfrica में जाते तो उनको अरेस्ट करना पड़ता SouthAfrica के पास, ये मजबूरी थी। लेकिन दूसरी बात क्या है कि india के प्राइम मिनिस्टर वहाँ नहीं जा रहे हैं। इससे पहले भी जब sco की समिट दिल्ली में होने वाली थी तो india ने उसको भी वर्चुअली अटेंड करवा दी, उसमें भी किसी लीडर को नहीं बुलाया। तो कहने का मतलब यह है कि वेस्टर्न कंट्रीज जो चाहती हैं वैसा ही कुछ होता जा रहा है। तो इस वजह से वो लोग कह रहे हैं कि हो सकता है india बाहर होना चाहता है, अनकंफर्टेबल फील कर रहा है, ऐसा जो इंडियन ऑफिशियल्स हैं वही कह रहे हैं, ऐसा रॉयटर्स ने लिखा है। अब ऐसा क्यों लिखा है? देखो, वेस्टर्न कंट्रीज को हमेशा से लगता है कि india और Brazil जो है वो अगर BRICS से बाहर हो जाए तो जो western lead liberal world order है वो काम करेगा, क्योंकि वो रसिया और China को अथॉरिटेरियन मानते हैं। वो मानते ही नहीं है कि ये किसी भी प्रकार से डेमोक्रेसी है। China अपने आप को तो डेमोक्रेसी कहता नहीं, वो अपने आप में अलग प्रकार का डेमोक्रेसी कहता है और बाकी रसिया का अलग ही डेमोक्रेसी है। पुतिन पिछले बहुत सालों से प्रेसिडेंट बने हुए हैं। तो कहने का मतलब है कि ये लोग उन लोगों को उस कैटेगरी में नहीं रखते हैं। अब देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है, क्यों इतना ज़्यादा USA चाहता है कि BRICS जो है वो टूट जाए या BRICS से india बाहर हो जाए, और india को क्या बेनिफिट होगा अगर BRICS में रहता है और बाहर होता है। तो देखो, मैं कुछ स्टैटिस्टिक्स बताता हूँ जिससे आपको क्लियर कट पता चल जाएगा कि ऐसा क्या है इसमें। फर्स्ट ऑफ ऑल, जो वर्ल्ड की 40% पॉपुलेशन है वो इन्हीं छः देशों में है, जिसमें से Brazil, रसिया, india, China और SouthAfrica है। तो 40% वर्ल्ड की पॉपुलेशन इसमें रहती है और 30% वर्ल्ड का लैंड कवरेज है, यानी ज़मीन है 30% पूरे वर्ल्ड की, 18% वर्ल्ड का जो ट्रेड है वो इन्हीं देशों के द्वारा होता है, 25% जो वर्ल्ड की नॉमिनल जीडीपी है वो इन्हीं देशों के पास में है। दूसरी बात फूड सप्लाई की कर लेते हैं। फूड सप्लाई में दुनिया का सबसे ज़्यादा गेहूं सप्लाई करने वाला रसिया, दुनिया में सबसे ज़्यादा चावल सप्लाई करने वाला india, दुनिया में सबसे ज़्यादा सोयाबीन सप्लाई करने वाला Brazil, दुनिया में सबसे ज़्यादा कॉर्न सप्लाई करने वाला तीसरे रैंक पे Brazil. सिर्फ छः देश हैं पूरी दुनिया के, इतने सारे चीज़ों पर इनका अधिकार है। एनर्जी की बात करें तो रूस दुनिया में सबसे ज़्यादा ऑयल सप्लाई करता है और second largest natural gas supply करता है, और india और China का बहुत ही बिग रोल है जो क्लीन एनर्जी है उसमें। इसके साथ ही साथ अगर इसके इन्फ्लुएंस की बात की जाए तो इसमें Saudi Arabia, Argentina, Kazakhstan, Egypt, UAE, Indonesia, Nigeria, Senegal और थाईलैंड भी ज्वाइन करना चाहते हैं। इन लोगों ने अप्लाई किया हुआ है मेंबरशिप के लिए, इंक्लूडिंग ईरान। तो ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि जो BRICS है उसका जो विस्तार है वो भी टेंशन में डाल रहा है USA को। ग्लोबल साउथ पूरा इसी में है, लैटिन अमेरिका इसमें आ रहा है, साथ ही साथ में अफ्रीका आ रहा है, तो ये भी टेंशन बिल्डअप करता है, कैरेबियन कंट्रीज आ रही हैं। इसके अलावा प्रेजेंट टाइम में देखा जाए कि BRICS कंट्रीज आपस में कितना कोलेब्रेशन करती हैं, तो देखो india और China का हिमालयन रेंज में स्टैंड अप तो रहता है, लेकिन इसके अलावा india और China हर साल अपने ही रिकॉर्ड तोड़ते हैं ट्रेड के मामले में, इतना ज़्यादा ट्रेड होता है। दूसरी बात, दुनिया भर के लिए 30 से 35 डॉलर प्रति बैरल रसिया ने ऑयल के दाम बढ़ा दिए थे, india और China के लिए उतने ही सस्ते कर दिए थे।
और इसके अलावा पूरे 2021 में india ने सिर्फ 12 मिलियन बैरल तेल खरीदा था रसिया से। वही जब वॉर शुरू हो गया यूक्रेन से तो india ने सिर्फ छः महीने में 60 मिलियन बैरल से भी ज़्यादा तेल खरीद लिया, जो कि पूरे साल का था भी नहीं। तो कहने का मतलब यह है कि जब ज़रूरत पड़ी तो india और China, रसिया सब मिलके एक साथ आ गए और रसिया का सपोर्ट भी किया, क्योंकि रसिया को आइसोलेट कर दिया गया था पूरी दुनिया द्वारा, जो भी वेस्टर्न लीड थी उनके द्वारा। और साथ ही साथ में पुतिन ने यह भी दावा किया था कि जो BRICS कंट्रीज़ हैं उनका 2022 में आपस में ट्रेड देखा जाए रसिया के साथ तो अड़तीस परसेंट बढ़ा है। तो कहने का मतलब ये साफ दिखता है कि किस तरह से BRICS कंट्रीज़ ने रसिया का सपोर्ट किया। इसके अलावा जब यूनाइटेड नेशन में रसिया को कंडेम करने की वोटिंग हो रही थी तो उस टाइम पे india और China ने कहा कि हम कंडेम इनको नहीं करेंगे। इसी के चलते बहुत सारी कंट्रीज़ ने कंडेम नहीं किया रसिया को और अब्सटेन कर दिया, या उन्होंने लिटरली विरोध ही कर दिया कि इस तरह से कंडेमनेशन नहीं होना चाहिए। तो कहने का मतलब यह है कि इतना ज़्यादा इन कंट्रीज़ का इन्फ्लुएंस है तो USA को इस बात से टेंशन होता है, इसी बात का भूत डरा रहा है USA को। वो चाहता है कि india और Brazil एटलीस्ट इससे बाहर हो जाएं, बाकी China और रसिया तो ना ही बाहर हो तो क्या है, क्योंकि कमज़ोर पड़ जाएगा BRICS अगर india बाहर हो जाता है, क्योंकि बहुत बड़ी जनसंख्या का रिप्रेजेंटेशन उसमें से ख़त्म हो जाएगा। लेकिन india को क्या करना चाहिए, देखो india अगर इससे बाहर होता है तो लिटरली ये China के हाथ में चला जाएगा और China अपने मनमानी करेगा, इसमें जितने भी देश होंगे उनसे अपने मनमाने रेजुलेशन पास करवाएगा। लेकिन india रहेगा तो विरोध करता रहेगा, india के अगेंस्ट एटलीस्ट कोई भी रेजुलेशन इसमें पास नहीं हो पाएगा। दूसरी बात क्या है कि वेस्टर्न कंट्रीज पर एकदम से आंख मूंद कर भरोसा भी नहीं किया जा सकता, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में इसमें रसिया भी है और रसिया बहुत इंपॉर्टेंट है india के लिए। अगर इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता तो इतने ज़्यादा दबाव के बावजूद भी india ने कंडेम नहीं किया रसिया का इन्वेजन, इसीलिए क्योंकि रसिया इंपॉर्टेंट है और इंपॉर्टेंट रहेगा, बहुत ही ज़्यादा ये रिलेवेंट बात है। दूसरी बात क्या है कि जो बाइडन ने रेड कारपेट तो मोदी के लिए बिछाया था, उसके बावजूद मोदी जी ने कुछ भी अगेंस्ट नहीं बोला रसिया के। सबके अलावा अगर BRICS की करेंसी आ जाती है तो USA के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। USA उस बात से हमेशा से डर रहा है, बहुत ही ज़्यादा डरा हुआ है। हालांकि india ने बोल दिया कि हमारा कोई प्लान नहीं है इस पर, लेकिन अगर ऐसा होता है तो india के लिए फ़ायदा हो जाएगा। फ़ायदा इस केस में हो जाएगा कि india रसिया से व्यापार बहुत ही आसानी से कर पाएगा और China से। दूसरी बात क्या है कि जो डॉलर का डोमिनेशन है पूरे वर्ल्ड में वो भी रुक जाएगा, लेकिन इससे China को ज़्यादा फायदा हो जाएगा, क्योंकि China अगर कल को ताइवान पे अटैक करता है तो उसको सिर्फ इसी बात का डर है कि उसको भी इंटरनेशनल पेमेंट सिस्टम यानी स्विफ्ट से बाहर कर दिया जाएगा, जिस तरह से रसिया को बाहर कर दिया गया और आइसोलेट किया जाएगा। हालांकि इससे दुनिया बहुत ही ज़्यादा सफ़र करेगी, लेकिन China इस बात से डरता है। लेकिन जब BRICS की करेंसी आ गई तो China बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हो जाएगा इस मुद्दे पे और हो सकता है कि एक बार कोई इन्वेड भी कर दे ताइवान को। लेकिन india के लिए भी बेनिफिशियल होगा BRICS की करेंसी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में india इसका बहुत ही ज़्यादा खुले दिल से सपोर्ट नहीं कर रहा है।